कैसे हैं दोस्तों, krishan Avtar building में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे how to calculate weight of steel bar. दोस्तों काफ़ी लोगों का क्वेश्चन है कि हमारे जो सरिया की लेंथ होती है उसकी एक लेंथ में कितना वेट होता है, एक मीटर में कितना वेट होता है। तो दोस्तों आज हम शॉर्ट ट्रिक के हिसाब से जानेंगे कि आप से कोई पूछे तो आप तुरंत से आसानी से कैलकुलेट करके बता सकते हो। दोस्तों हमें सरिया का वेट निकालने का फॉर्मूला होता है जो D square upon one sixty two, मतलब डी मतलब हमारे डाया होता है, जो सरिया होती है इसका ये गोल में इसका डाया कहते हैं हम इसको। और दोस्तों और जो एक जो लेंथ सरिया होती है वो बारह मीटर की होती है। दोस्तों अब इस अब हम जैसे हम ये निकाल रहे हैं, हम आठ एम एम का हमें निकालना है, तो जो डी है, डी का मतलब हमें आपको यहाँ पे लिख देना है एट इंटू एट बटे में एक सौ बासठ। अब दोस्तों इसको हम इससे कैलकुलेशन कर लेंगे। जैसे अब डी स्क्वायर टू है तो हम इसको जो लिखा हमने आठ गुणा आठ, तो अब इसको हम लिख लेंगे आठ को आठ से गुणा करेंगे तो चौंसठ बटे में एक सौ बासठ। अब इसको हम इससे भाग करेंगे तो ये हमारा जो आएगा zero point three nine five. दोस्तों ये हमारा निकल गया। अब ये याद रखना है, जब भी हम ये, ये वाला फॉर्मूले के हिसाब से करेंगे do D square बटे में एक सौ बासठ, तो जो हमारे निकल के आया है ये हमारा हमेशा एक मीटर का निकल के आएगा। जो भी हमारे इन्होंने निकाला है ये एक मीटर की लेंथ निकल के आएगी। ये जो हमने आठ एम एम का निकाला है ये हमारा एक मीटर का लेंथ निकल के आया। अब इसको दोस्तों हमारे पास जो किस जैसे आठ एम एम का जो लेंथ होती है एक बारह मीटर की होती है। अब बारह मीटर की होती है एक लेंथ को, अब इसको बारह मीटर को बारह दोस्तों अब हम बारह एम एम का निकालेंगे तो बारह मीटर का जो बारह मीटर की जो लेंथ होगी, हम बारह मीटर को जो हमारा एक मीटर का निकल के आया है zero point three nine five, इसको हम इससे गुणा कर देंगे zero point three nine five. इससे गुणा करने के बाद जो हमारा निकल के आएगा ये हमारा पच्चीस पॉइंट थ्री, पच्चीस पॉइंट थ्री ये हमारा निकल के आएगा। ये हमारा केजी में ये हमारा बारह मीटर का निकल के आया, जो हमारी एक लेंथ आएगा पच्चीस के जी पॉइंट थ्री ये आएगा हमारा एक मीटर का। ये हमारा आठ एम एम का है। अब इसी तरह दोस्तों हमें निकालना है, जैसे हम अब हम निकाल रहे हैं दस एम का निकालेंगे, दस एम का स्टील के लिए, तो सेम दोस्तों वैसे ही करना है, डी स्क्वायर एक सौ बासठ से गुणा भाग कर देंगे। अब जैसे डी का स्क्वायर में बताया था, जैसे डी स्क्वायर है ये आपका, इसको ले लेंगे Ten square ten into ten divided one sixty. अब इससे गुणा करेंगे, अब इसको हम इसको काटेंगे, जैसे वन हंड्रेड अपॉन में सिक्सटी टू, इसको इससे काटेंगे तो ये हमारा जो निकल के आएगा जीरो पॉइंट सिक्स टू। ये भी हमारा दोस्तों एक मीटर का निकल के आया। अब एक मीटर का तो हमने निकाल लिया, अब एक मीटर को हम फिर से हम बारह मीटर से करेंगे जीरो पॉइंट सिक्स इंटू बारह। तो दोस्तों अभी हम इसको बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा जो निकल के आएगा सेवन पॉइंट फोर फोर। ये हमारा एक लेंथ का निकल के आया, बारह मीटर का एक लेंथ होता है, तो ये हमारा एक लेंथ का निकल के आया सेवन पॉइंट फोर फोर। इसी तरह दोस्तों अब ये हम जो भी हम ये निकाल रहे हैं ये हमारा एक मीटर का आता है। अगर ये फॉर्मूले के हिसाब से हम निकालते हैं तो एक मीटर का निकल के आता है। एक मीटर चाहे दस मीटर पंद्रह मीटर जितने भी मीटर होंगे उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे कैलकुलेट हो जाएगा। अब इसी तरह दोस्तों अगर हम अगर हम निकालते हैं बारह एम एम का निकालते हैं, बारह एम एम का, तो सेम दोस्तों वही डी स्क्वायर अपॉन में बटे में वन सिक्सटी टू। अब इसको फॉर्मूला दोस्तों यही है, बारह गुणा बारह बटे में एक सौ बासठ। अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये जो हमारा निकल के आएगा ये जीरो पॉइंट एट नाइन, ये हमारा वन मीटर का निकल के आया, ये वन मीटर का निकल। अब सेम दोस्तों जीरो पॉइंट एट नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे बारह से, तो दोस्तों ये हमारा निकल के आएगा one zero point six eight K G. ये दोस्तों हमारा एक लेंथ का निकल के आया बारह एम का, बारह एम का भी ये निकल के आया। अब उसी तरह दोस्तों अब हमें सोलह का निकालना है, सोलह एम का, तो सोलह एम का दोस्तों सेम इस तरह करने के बाद सोलह इंटू सोलह वन सिक्सटी टू, इसको हम कैलकुलेशन करेंगे तो दोस्तों हमारा एक मीटर का जो निकल के आएगा one point five eight K G. ये हमारा एक मीटर का लेंथ निकल के आया, एक मीटर में सोलह एम का वन पॉइंट फाइव के जी होता है। अब इसको दोस्तों एक लेंथ का निकालना है सोलह एम का, तो आपको इसको सॉरी वन पॉइंट फाइव एट को मल्टीप्लाई करना है बारह एम से, तो ये आपका निकल के आ जाएगा one eight point nine six K G. ये हमारा एक लेंथ का निकल के आया। इसी तरह दोस्तों अगर आपको बीस एम का निकालना है, बीस एम का सेम वही फॉर्मूला लगाना है, twenty into twenty one sixty two. तो दोस्तों इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा ये जो निकल के आएगा टू पॉइंट फोर सेवन, ये एक मीटर का निकल के आया। और वही अब इसको बारह मीटर का एक लेंथ में करने के लिए तो two point four, two point four seven को बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा twenty nine point six four K G निकल के आया एक लेंथ का। तो दोस्तों इसी तरह आप सरिये का किसी भी लेंथ के वेट निकाल सकते हैं। एक चीज़ और दोस्तों हम आपको बताते हैं, जैसे आठ एम का हमारा लेंथ है, अभी आठ एम का हमारा ये निकाला तो हमने एक मीटर का इतना निकल के आया, उसके बाद बारह से हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारे इतने का। अभी दोस्तों आठ एम का जो बंडल होता है, एक बंडल जो होता है आठ एम का, जैसे आठ एम का एक बी डी एल बंडल में आपके अट्ठारह पीस होते हैं। आठ एम का सरिया का जो बंडल होता है उसमें अट्ठारह पीस होते हैं। और उसी तरह दोस्तों अगर दस एम का हमारा बंडल है, दस एम का बंडल है वन बी डी एल में, तो ये आपके बारह पीस होते हैं। दस एम के बंडल में बारह पीस होते हैं। और दोस्तों अगर बारह एम का बंडल है, बारह एम का बंडल है वन बी डी एल में, तो ये आपके आठ पीस होता है। बारह एम के बंडल में आठ पीस होता है और सोलह एम एम के बंडल में आपके पाँच पीस होता है। एक पीस सोलह एम का एक बंडल में पाँच पीस होता है और बीस एम का अगर बंडल है तो आपके तीन पीस होगा, तीन पीस का एक बंडल होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें एंड शेयर करें।